Guys welcome back to my channel. ये वीडियो क्लास एट के लिए है, जिसमें हम लोग प्रीवियस पेपर का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यानी पत्र के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसे बहुत ध्यान से समझेंगे। बिजली की समस्या की ओर ध्यान दिलाते हुए, तो याद रखना है टॉपिक क्या दे रखा है, बिजली की समस्या की तरफ ध्यान दिलाते हुए संबंधित अधिकारियों को पत्र लिखिए। ये पाँच मार्क्स का है स्टूडेंट्स, वर्ड लिमिट्स को आप ध्यान रखेंगे। तो एल एच एस साइड से लिखना आप शुरू करते हैं। जैसे लिखा गया है प्रबंधन एन टी पी एल बिजली विभाग। बेसिकली आप लोग बिजली कोई से भी बिजली विभाग के नाम लिख सकते हैं। इसका एड्रेस लिखेंगे कोई भी, जैसे लिखा गया है कृति नगर नई दिल्ली। एक लाइन छोड़ते हुए मोदी, एक लाइन छोड़ते हुए पत्र को लिखना शुरू करेंगे। स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से previous question paper very important है, जिसमें आपको एक आइडिया होता है कि किस टाइप से आपका एग्ज़ाम या आपको क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन दिए जाएंगे। बहुत ध्यान से सुनना है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं कि मैं आपका ध्यान अपने क्षेत्र का नाम कृति नगर क्षेत्र में बिजली समस्या की ओर आकर्षित करना चाहती हूँ। आप हमेशा याद रखना, जब भी किसी से रिलेटेड समस्या दी गई हो, चाहे वो बिजली की वो पानी की समस्या हो, आप इस लाइन को कॉमन रखेंगे जैसे यहाँ दे रखी है। It means आप इस लाइन को, इस लाइन का यूज़ करेंगे कि मैं आपका ध्यान कृति नगर क्षेत्र में जो टॉपिक है बिजली समस्या की ओर आकर्षित करना चाहती हूँ। इस क्षेत्र में प्राय रात्रि के समय कई कई घंटों तक के लिए बिजली चली जाती है। तो आप बताओगे कि काफ़ी घंटे घंटों तक बिजली यहाँ नहीं होती, इससे लोगों को बड़ी असुविधा होती है, यानी लोग अनकंफर्टेबल होते हैं। इन दिनों परीक्षाएं चल रही हैं, यानी एग्ज़ाम। स्टूडेंट्स आप भी एग्ज़ाम में आई कैचिंग सेंटेंस को बनाएंगे जो पढ़ने में अच्छे लगे। जैसे यहाँ लिखे गए हैं, उनकी पढ़ाई बिजली के अभाव में संभव नहीं हो पाती, यानी जो स्टडी है वो बिजली के बिना पॉसिबल नहीं है। बिजली कटौती की कई पूर्व सूचनाएं भी नहीं दी जाती, मतलब ऐसा नहीं है कि लाइट जाएगी तो इन्फॉर्मेशन सूचना दे दी जाए, नो, ऐसा कुछ नहीं होता। सामान्य नागरिक दूरदर्शन के कार्य भी नहीं देख पाते। अगर हम आम लोगों की बात करें तो वो भी अपने कार्यक्रम प्रोग्राम को नहीं देख पाते। दिल्ली में बिजली के बारे में दावे तो बहुत लंबे चौड़े किए जाते हैं। आप बताएंगे कि दिल्ली को लेकर के बातें तो बहुत लंबी चौड़ी की जाती हैं, पर वास्तविकता, लेकिन जो रियलिटी है वो कुछ और ही है। अब एक लाइन छोड़ते हुए आप लोग उम्मीद लिखते हैं कि जिसको आप पत्र लिख रहे हैं उससे आप क्या उम्मीद रखते हैं। बिजली विभाग के अधिकारियों से प्रार्थना है, आप रिक्वेस्ट करेंगे कि वो इस अनियमित बिजली यानी ये जो कंटिन्यू बिजली जाती रहती है इसकी कटौती को बंद करें, यहाँ के निवासियों को राहत प्रदान यहाँ के निवासियों को राहत राहत प्रदान करेंगे। अब एक लाइन छोड़ते हुए सधन्यवाद सहित जो हर औपचारिक पत्र में कॉमन रहता है, अपना नाम लिखेंगे। जैसे लिखा गया है, पूजा पत्र और अपना एड्रेस लिख के छोड़ देंगे या आप दिनांक भी यहाँ लिख सकते हैं। जैसे दिया गया है ए फिफ्टी वन कृति नगर, नई दिल्ली। तो स्टूडेंट्स, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब दूसरा पत्र दे रखा है आपके प्रीवियस पेपर का, अथवा यानी इसका मतलब होता है या तो आप ऊपर वाला अटेंड करेंगे या नीचे वाला, लेकिन मैं इस वीडियो में आपको दोनों ही समझाऊंगी क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पत्रों के बारे में, पत्र के बारे में पता होना चाहिए। स्टार्ट करते हैं। मित्र या सखी को संचार के आधुनिक साधनों की जानकारी देते हुए पत्र लिखिए। तो आप अपने फ्रेंड को संचार के साधनों के बारे में बताएंगे, कम्युनिकेशन के बारे में उसको जानकारी देंगे। स्टूडेंट्स, ये पाँच मार्क्स की है तो वर्ड लिमिट का आप खास ध्यान रखेंगे। हमेशा याद रखना है L H S left hand side से लिखना शुरू करते हैं, जिसमें सबसे पहले आप अपना एड्रेस लिखते हैं, याद रखेंगे। एक लाइन छोड़ते हैं आप अपनी सखी का मित्र का नाम लिखेंगे, प्रिय सखी गरिमा, कोई भी नाम। एक लाइन छोड़ते हुए नमस्ते लिखकर शुरू करेंगे कि मैं तुम्हें इस पत्र के द्वारा संचार के आधुनिक साधनों की जानकारी देना चाहती हूँ। तो आप बताएंगे कि मैं तुम्हें संचार के जो आधुनिक साधन हैं, नए नए रिसोर्सेस हैं, उनके बारे में जानकारी देना चाहती हूँ। तुम्हें पता है कंप्यूटर ने अग्रणी सफलता के साथ साथ मोबाइल फ़ोन में भी जीमेल, ईमेल, हाइक, व्हाट्सएप आदि सुविधाएं शुरू कर दी हैं। तो आप बता रहे हैं कि बेसिकली मोबाइल फ़ोन के बारे में, जिसमें काफ़ी सारी फैसिलिटीज़, सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, जिससे अगर हमारे पास कंप्यूटर उपलब्ध ना हो तो बेसिकली क्या होगा कि कंप्यूटर नहीं है तो हम मोबाइल फ़ोन से इन सुविधाओं का अच्छे से लाभ प्राप्त कर सकते हैं, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। स्टूडेंट्स, आप भी एग्ज़ाम में आई कैचिंग सेंटेंस को बनाएंगे ताकि जब एग्जामिनर रीड लगे तो वो पढ़ते टाइम अच्छे लगे, स्टैंडर्ड लगे। जैसे यहाँ लिखे गए हैं दूरसंचार के साधनों में, तो अगर हम दूरसंचार के कम्युनिकेशन की बात करें, उनके रिसोर्सेज की, तो जो टेलीफोन है या तार है या टेलेक्स उपग्रह संचार प्रणाली है, और सारे इंटरनेट ने सारे विश्व को आपस में जोड़ दिया है। यस, ऑब्वियसली आप किसी को भी अपने घर से बैठे बहुत दूर देशों में, विदेशों में कॉल या वीडियो कॉल कर सकते हैं। सच में कैमरा युक्त मोबाइल फ़ोनों का प्रयोग से भी क्रांति आ गई है। तो आप बताएंगे कि जो मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल शुरू हुआ है उससे क्रांति आई है। अब एक लाइन छोड़ते हुए आप उम्मीद लिखते हैं कि जिसे आप लेटर लिख रहे हैं आप उससे क्या उम्मीद, क्या आशाएं रखते हैं। यानी मैं आशा करती हूँ कि मेरी पत्र, मेरे पत्र द्वारा तुम्हें अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त हुई होगी कि जो भी कुछ आपने यहाँ लिखा तो आप दोस्त को बता रहे हैं कि तुम्हें काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी।
आगे भी इसी तरह जानकारी देने वाले पत्र लिखती रहूँगी। अब एक लाइन छोड़ते हुए आप यहाँ लिखेंगे, तुम्हारी प्रिय सखी। बेसिकली एंड में अपना नाम लिखा जाता है, जो भी आपका नाम है, जिससे लिखा गया है खनेक मेदिरता, आप अपना नाम लिखेंगे, लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ नाम लिखना ज़रूरी होता है। तो ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर के इम्पोर्टेंट पत्र थे जो होते हैं कंप्लीट। Thanks for watching. आगे के क्वेश्चन मैं आप लोगों को अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगी, जिसके अंदर हम एनसीईआरटी लिटरेचर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को दिए गए काव्यांश गद्यांश को समझेंगे। Thanks for watching and best of luck for your exams.